अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही स्पेशल चाट, जो आप घर में रखे हुए सामान से इजीली बनाकर तैयार कर सकते हैं और कोई यकीन नहीं करेगा कि ये रखे हुए सामान की आपने बनाई है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले ली है ये बॉईल की हुई शकरकंद। इस टाइम शकरकंद का मौसम चल रहा है, आपको इजीली मार्केट में मिल जाएंगी। और शकरकंद की चाट या फिर आप ऐसे भी खाएं तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो इनको हमने बॉईल कर लिया था और इस तरह से पीस में हम इसको काट लेंगे। इस तरह से सारी शकरकंद हमने काट ली है। तो यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है और इस पैन में हम ये डाल देंगे आधी कटोरी चीनी। लगभग चम स्पून से नापे तो छः से सात चम्मच हमने यहाँ पर चीनी ले ली है और इसमें तीन चम्मच के करीब ही हमने ये पानी डाल दिया है। इसको कैरेमल करेंगे और बिल्कुल इस तरह से ही इसको छोड़ देंगे और ये आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे पककर कैरेमल हो जाएगी। शकरकंद इस टाइम अगर आप खाएं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। आप बड़े तो खा लेते हैं मगर बच्चे नहीं खाते, इस वजह से अगर आप इस तरह से इसको कैरेमल करके खिलाएंगे या फिर चाट में डालकर खिलाएंगे, बच्चे इसको ईज़िली खा लेते हैं और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर ये कैरेमल हो रहा है, बस ये धीरे धीरे कैरेमल हो जाएगा। ये देखिएगा इसका कलर भी एकदम चेंज हो चुका है। इसको ज़्यादा डार्क नहीं करना है, नहीं तो ये कड़वा हो जाएगा। बस जब ये थोड़ा लाइट ब्राउन हो जाए तब इसमें ही आधा कप दूध डाल देना है और ये आराम से इसमें घुल जाएगा। जब ये अच्छे से घुल जाए तब इसमें ये बॉईल की हुई शकरकंद डाल दें और फिर इनको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दें। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं, उससे और ज़्यादा टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पर हमने ली है ये ढाई सौ ग्राम दही और इसको अच्छे से फेंट लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे ये पिसी हुई चीनी। यहाँ हमने नमक का बिल्कुल भी इसमें यूज़ नहीं किया है। नमक डालने से दही खट्टी हो जाती है और चाट वाली ज़्यादा खट्टी दही अच्छी नहीं लगती, तो इस वजह से हमने यहाँ पर दो से तीन चम्मच पिसी हुई चीनी डाल दी है। तो यहाँ हमने बनाई है ये आलू की टिक्की। आलू की टिक्की की रेसिपी हम अगर आप चाहें तो हम दे देंगे आपको। तो यहाँ पर हमने ये आलू की टिक्की ली है और इस तरह से तवे पर रख दी है और इनको इस तरह से हाथ से या फिर आप स्पून से भी इस तरह से भींच कर अच्छे से इनको सेक लें। ये बहुत ही ज़्यादा करकरारी सी और टेस्टी टिक्की बनकर तैयार होती हैं। जब ये अच्छे करकरारी हो जाएं तो इनको एक बॉल में निकाल लें। आप चाहें तो इसको पूरे साबुत में भी डाल के खा सकते हैं या फिर इस तरह से इसके पीस भी बना लें। पीस बना लेंगे तो इजीली ये खाई जा सकती है। तो फिर इसमें हम ये डाल देंगे छोले। छोले की रेसिपी हमने आपको पहले दे चुके हैं।
आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। ये छोले बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। फिर इसमें ही डाल देंगे कैरेमल की हुई शकरकंद और इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ केला। अगर आप चाहें तो इसमें और फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अनार या फिर सेब, जो भी आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है बीज निकाल कर एक टमाटर बारीक काट कर और एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। ये भी बहुत ही अच्छे लगते हैं इस चाट में। और फिर इसके ऊपर डाल देंगे दही, जो हमने चीनी डालकर रखी थी वो इस तरह से इसमें दही डाल देंगे। अच्छे से इसको कवर कर देंगे, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करें। और इसके ऊपर डाल देंगे फिर ये सौंठ की चटनी जो हमने इमली, गुड़ और सौंठ से बनाकर रखी है, वो इसमें अच्छे से डाल देंगे। फिर यहाँ पर हमने डाली है जो नॉर्मली चाट वाली चटनी होती है या फिर नॉर्मली जो धनिया की चटनी होती है वो भी आप इसमें यूज़ कर सकती हैं, वो डाल दें। और ये हमने डाला है इसमें ऊपर से चाट मसाला, काला नमक, काली मिर्च का पाउडर। इस तरह से ये इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। जब मिक्स हो जाए, ये देखिएगा आप, खाने में इतनी टेस्टी लगती है बहुत ज़्यादा। फिर हम इसको बॉल में सर्व करेंगे। सर्व इस तरह से करें और फिर इसके ऊपर से थोड़ा सा दही और डाल दें। दही डालने के बाद इस पर हम ये इमली गुड़ की चटनी भी डाल देंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमने हरी चटनी भी डाल दी है। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो, और हमारा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। यहाँ ये बनकर तैयार है चाट। अल्लाह हाफिज़।